हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गाय भैंस को लाइव ईस्ट देना क्यों ज़रूरी है। क्योंकि मेरे पास बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे थे कि दो दिन से कि सर ये लाइव ईस्ट क्या होता है, जो कि पशुओं को देना क्या ज़रूरी है, ये क्या काम करता है और कौन सी इसकी इस तरह की जो Tablet आती हैं या कौन सी इस तरह के जो powder आते हैं जो हमें ज़रूर बताएं। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर आपको एक डिटेल सी वीडियो बना दी जाए। और रही बात जो जितने भी जो डेयरी फार्मर हैं या गाय रखते हैं या चाहे भैंस रखते हैं, उन पशुओं को यदि आप लाइव ईस्ट युक्त यदि जो भी यदि powder या Tablet यदि आप अपने पशुओं को देते हैं तो बहुत ही अच्छा बेनिफिट आपके पशु में देखने को मिलता है। जो यदि आप नॉर्मल जो powder देते हैं उनसे कई गुना रिजल्ट आपके पशुओं में इससे देखने को मिलता है। यानी आपके पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है उसके बारे में आप आपको बताया जाएगा। वीडियो लंबी होगी, स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। जितने भी जो नए जुड़े हैं या पहली बार आप इस चैनल को देख रहे हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबा लें। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लाइव ईस्ट क्या करते हैं कि यदि आपके पशुओं में जैसे रूमन से संबंधित यदि कोई भी दिक्कत यदि आपके पशु में हो गई है, रूमन से संबंधित बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, रूमन से संबंधित ही आपके पशु में कई तरह के रोग बनते हैं और रूमन से संबंधित ही दिक्कत आपके पशु को बहुत ज़्यादा यानी तंग भी कर सकती है और पशुपालक को नुकसान भी पहुंचा सकती है। यानी रूमन में ही आपके पशुओं का सब कुछ रहता है। रूमन से यदि आपके पशुओं की यदि क्रिया गड़बड़ा जाए तो आपके पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकती है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको बताना चाहता हूँ, जिस तरह से यदि आपकी देखा होगा कि आपके पशु, जिन पशु में बार बार गैस बनती है, अफारा बनता है, पेट में पेट बंद की शिकायत ज़्यादा हब्बर हो जाती है, यदि आपका पशु गोबर है वो मींगने के रूप में करने लग जाता है, या कई बार यदि आपका पशु जो गोबर है बहुत ज़्यादा पतला डायरिया के रूप में करने लग जाता है, यानी रूमन का जो मूवमेंट है वो आपके पशुओं का चेंज होता रहता है, तो उस स्थिति के दौरान आपके पशुओं के लिए लाइव ईस्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ साथ यदि आपके पशु में माइक्रोफ्लोरा की संख्या यदि घट जाए, कम हो जाए, यदि आपका पशु ओ फीड में चला जाए, आपका पशु खाना पीना कम कर दे, चाहे वो गाय हो या भैंस हो, धीरे धीरे यदि कमज़ोर होती जाती हैं तो भी ये देख लेना चाहिए कि आपके पशु में रूमन से संबंधित कोई दिक्कत हो गई है, तो उसको बनाए रखने के लिए भी हमारे पशुओं को लाइव ईस्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इसी तरह से यदि पाचन से डाइजेस्टिव सिस्टम बना रहे, यानी पाचन तंत्र भी आपके पशुओं का मजबूत बना रहे, तो उसके तौर पर भी वहाँ पर बहुत अच्छा काम करता है। इसी तरह से एक और बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से यदि आपके पशुओं की जो रूमन की पीएच है, रूमन की पीएच आपके पशुओं की यदि सही है, यानी छः से लेकर के सात के बीच में यदि रूमन की पीएच है तो सही है। यदि रूमन की पीएच गड़बड़ाती है, यानी डाउन जाती है, एसिडोसिस में जाता है, कई बार एल्कोलोसिस में चला जाता है, तो उस स्थिति के दौरान आपके पशुओं में लाइव ईस्ट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपके पास यदि लाइव ईस्ट युक्त यदि कोई powder या Tablet यदि आपके पास रहेंगी, यदि आप अपने पशुओं को समय समय पर यदि वो देते रहेंगे, जिस तरह से यदि आपका पशु खा रहा है उससे समय समय पर यदि आप देते रहेंगे तो आपके पशु में इस तरह की दिक्कत नहीं होगी, यानी आपके पशुओं की जो रूमन की पीएच है वह बिल्कुल भी नहीं गड़बड़ा पाएगी।
इसी के साथ साथ यदि आपने देखा होगा कि यदि आपका जो दुधारू पशु है, दूध देने वाली जो गाय भैंस है, उसके अंदर फैट कम आती है, यानी फैट दूध में फैट कम होती है, तो ये क्या आता है कि दूध की फैट को भी बढ़ाता है, उसके अंदर भी बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। इसी तरह से यदि आपके पशु में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो जाए, इन्फेक्टेड यदि डायरिया हो जाता है, तो उस स्थिति के दौरान भी लाइव ईस्ट का बहुत ही बड़ा रोल होता है। इसी तरह से आपका पशु यदि इंडाइजेशन में यानी सामान्य अपचन में है, एनोरेक्सिया में है, कई दिनों से भूखा रहता है, यदि आपका पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, उसके अंदर ये भी उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से यदि आपके जिन पशुओं की इम्यूनिटी कम हो जाती है यानी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है, तो उसके लिए यदि आपके पशु में किसी भी तरह की जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन यदि आपके पशु में हो जाए, जिस प्रकार से मेस्टाइटिस हो जाता है या अदर यदि आपके पशु में रोग हो जाते हैं, तो उसको कंट्रोल करने का भी आपके पशु में लाइव ईस्ट का बहुत बड़ा रोल होता है। यदि आपको मैं लाइव ईस्ट के बारे में यदि पूरी डिटेल से बताऊं तो बहुत लंबी वीडियो बन सकती है, लेकिन जहां तक हो सकता है मैंने आपको सरल भाषा में बताने की कोशिश कर रहा हूं ताकि अच्छी तरह से समझ जाएं कि यदि आपके पशु में यदि लाइव ईस्ट युक्त यदि आप अपने पशु को Tablet या powder यदि आपके पशु को समय पर दे देंगे तो आपके पशु में इस तरह की दिक्कत आपके पशु में देखने को नहीं मिलेंगी, यानी रूमन से संबंधित कोई भी दिक्कत आपके पशु में देखने को नहीं मिलेंगी। तो इसके लिए आपको जिस प्रकार से यदि आपके पशु में टिम्पेनी हो गई या ब्लोट है या आपके पशु में पेट बंद की शिकायत है या यदि आपके पशु में कुछ इस तरह के पेट में हो गया, रुमेंटोमी करा ली, तो उसके बाद में भी आप लाइव ईस्ट देंगे तो आपका पशु बहुत जल्दी रिकवरी लेगा। तो उसके तौर पर आपको इस तरह के बताऊंगा powder जो आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में मिल जाएंगे। जिस तरह से एक तो आता है मैनकाइंड का Tonakind gold Powder, जो कि आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में मिल जाएगा। ये powder भी यदि आप अपने पशुओं को 50 ग्राम पर डे के हिसाब से दे सकते हैं, जो जितनी भी मैंने आपको दिक्कत बताई है उस तरह की दिक्कत यदि आपके पशुओं में देखने को मिले तो आप ये powder 50 ग्राम पर डे के हिसाब से दे सकते हैं लगातार 5 दिन या इससे क्या होता है कि जल्दी रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। जो अदर powder देते हैं उनसे जल्दी रिकवरी इन पाउडरों से मिलती है। तो आप इनकी डोज यदि 4 से 5 दिन देंगे तो ये आपके पशु में बहुत जल्दी रिकवरी लेगा। तो आप ये 4 से 5 दिन दे सकते हैं और बीच बीच में यदि आपका पशु स्वस्थ है तो भी आप अपने पशु को ये दे सकते हैं। जैसे 10 से 15 ग्राम आप अपने पशु को बीच बीच में 4 से 5 दिन दे दिया, जो ज़्यादा यदि दूध देने वाली गाय भैंस हैं या कम है या जो कम खाना करती हैं या जिनको आप ज़्यादा आहार देते हैं तो उनको बीच बीच में इस तरह के powder भी दे देने चाहिए, ये भी आपको मिल जाएगा। इसी तरह से केरस का आता है, जिस प्रकार से लेटीफेर अल्ट्रा या इसी तरह से एक लेटीफर आता है, इन दोनों में से कोई सा भी यदि आपको powder मिले तो वह powder भी आप प्रयोग कर सकते हैं, वह भी अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देता है। जिस तरह से इस तरह की एक पाउच आता है, ये पाउच भी एक पाउच आप 17.5 ग्राम का एक पाउच सुबह दे सकते हैं, एक पाउच आप शाम दे सकते हैं। इसमें पर्याप्त मात्रा में लाइव ईस्ट होते हैं जो कि आपके पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
ये powder भी आप कंटिन्यूटी दे सकते हैं। यदि आपके पशु में जितने भी मैंने आपको बताया, या रूमन से संबंधित कोई भी दिक्कत यदि आपके पशु में हो गई है, या यदि आपका पशु कई जो बीमारियों से ग्रसित है, जिस प्रकार से बैक्टीरियल है, वायरल, अदर जो बीमारियां हैं, उसमें आप एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगवा रहे हैं, तो साथ में भी आप लाइव ईस्ट देंगे तो आपका पशु जल्दी रिकवरी लेगा, यानी रिजल्ट आपको जल्दी देखने को मिलेगा। तो उसके साथ भी आप दे सकते हैं, चाहे आपका पशु चिकित्सक बताए या ना बताए, तो भी आप इस powder का प्रयोग यदि रूमन से संबंधित कोई दिक्कत है तो उसके अंदर आप कर सकते हैं, सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से जो आप हर बोलस के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं, वैसे बोलस बहुत आती है, लेकिन मैंने बताया कि कहीं पर भी मिले, जिस प्रकार से Bioboost Bolus आती है, इसके अंदर भी लाइव ईस्ट आते हैं, तो ये Bioboost Bolus आपको किसी भी क्षेत्र में मिल जाएगी। तो ये बोलस आप दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम, बड़े पशु में मीडियम साइज़ का एक बोलस सुबह एक बोलस शाम, यदि बीच बीच में देना चाहें तो भी आप इसको दे सकते हैं। यदि आप उसे एक बोलस पर डे के हिसाब से जिस प्रकार से पाँच से दस दिन यदि आप अपने पशु को दे सकते हैं। इस तरह से बहुत से इस तरह के जो बोलस हैं, powder हैं, आते हैं, लेकिन उनमें से मैंने वो powder व बोलस बताई हैं जो आपको कहीं पर भी मिल जाएंगी। इस प्रकार से इंटास की भी आती हैं, अदर कंपनियां हैं उनकी भी आती हैं, लेकिन यदि आपको ये मिलती हैं तो बेटर है। यदि अदर कंपनियों की मिलती हैं लाइव ईस्ट वाली तो भी वो भी आप प्रयोग कर सकते हैं। ये रही बात, यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है, नॉन प्रेग्नेंट है, किसी भी तरह का पशु है, उनके लिए सेफ है। रही बात जो दूध देने वाले पशु हैं उनके लिए भी सेफ है। किसी भी तरह का कोई भी नुकसान आपके पशुओं में नहीं करेंगे यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो। ये वीडियो जितना हो सकता है आप पशुपालक हैं या वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ शेयर कर दें, क्योंकि बहुत से ऐसे जो पशुपालक हैं, डेयरी फार्मर हैं, उनमें पशुओं में इस तरह की दिक्कत होती है। हालांकि उनके पास ये उपलब्ध भी होते हैं, लेकिन उन्हें इतना नॉलेज नहीं होता कि इसके अंदर ये भी होता है क्या। तो ये वीडियो जितना हो सकता है उनके साथ शेयर करें, साथ साथ में इस वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।